हेलो व्यूअर्स, मेरे सिंपल फ़ूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम simple foods में बनाएँगे एक साउथ इंडियन रेसिपी। यह है जीरा रसम। बहुत ही हेल्थी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप आसानी से बना सकते हैं, ज़रूर ट्राई करके देखिए। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। चलो जीरा रसम बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए फर्स्ट हम एक बाउल ले लेंगे। एक बाउल में एक से डेढ़ टेबल स्पून तोड़ दाल ऐड कर लेंगे। इस तोड़ दाल को एक बार अच्छे से धो के ये पानी निकाल देंगे। अभी तोड़ दाल में और थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। चार से पाँच सूखे लाल मिर्च, एक से डेढ़ टीस्पून ज़ीरा, थोड़े से काली मिर्च, एक आधा पिंच मेथी दाना, एक टीस्पून धनिया ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स करके ढक के दाल अच्छा सा भीगने तक 15 से 20 मिनट तक रख देंगे। अब इमली को भिगो के रख लेंगे। इसके लिए एक बाउल ले लेंगे। ये नींबू का साइज़ जितना इमली ले लेंगे। इमली को एक बार अच्छा सा पानी से धो लेंगे। धो के पानी निकाल दीजिए। दोबारा से ये इमली में एक कप जितना पानी ऐड करके भिगो के रख लेंगे इमली को। ये इमली और दाल भीगने के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। 20 मिनट हो गई ही, बे दाल भी अच्छे से भीगी हुई है। अब एक मिक्सर जार लेके उसमें ये भीगी हुई दाल, ये सारे जो हम भिगो के रख रहे हुए इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करके अच्छा सा पेस्ट जैसा ग्राइंड कर लेंगे। अभी अच्छा सा ग्राइंड हो गया है। यहाँ पे लाल मिर्ची मैं चार से पाँच डाली थी। आप तीखे के हिसाब से लाल मिर्ची को एडजस्ट कर सकते हैं। अभी अच्छा सा पेस्ट बन गया है। एक पैन लेके जो हम ग्राइंड करके रखे हुए ये दाल का पेस्ट को ऐड कर देंगे। यही मिक्सर जार में अब टमाटर ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैं दो मीडियम साइज़ कटे हुए टमाटर ऐड कर रही हूँ। टमाटर अच्छे से लाल रहना है। यहाँ पे मैं ग्राइंड करके टमाटर्स को डाल रही हूँ। आप चाहे तो छोटे छोटे पीस कट करके भी टमाटर को डाल के ये रसम को बना सकते हैं। देखो, ये टमाटर को मैं दरदरा पीस ली हूँ। अब ये पीसे हुए टमाटर को भी ऐड कर लेंगे पैन में। अब ये इमली ले लेंगे। इमली भी अच्छा सा भीग गई है। अब ये इमली से हम खट्टा निकाल लेंगे।
ये रसम में आप खट्टे को एडजस्ट कर सकते हैं, आप जैसा खाते ही वही हिसाब से मैं ये खट्टा निकाल ली हूँ। ये खट्टे को ये जार में डाल के एक बार मिक्स करके डाल दूँगी, ताकि जो ये हम ग्राइंड करके रखे हुए टमाटर का जो प्यूरी है वो भी आ सके इसमें। देखो अभी पानी को ऐड कर दूँगी इसमें पैन में। अब ऐड कर लेंगे वन बाई फोर्थ टीस्पून जितना हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लीजिए। अब ऐड कर देंगे पानी, दो से तीन कप जितना पानी ऐड कर लेंगे। ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर देंगे। देख के कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी के हिसाब से पानी ऐड करना पड़ेगा। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। मुझे थोड़ा गाढ़ा ही लग रहा है क्योंकि पकने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए और थोड़ा मैं पानी ऐड कर दूंगी, एक कप जितना। अब अच्छा सा मिक्स करके ये रसम को पकाएंगे। गैस को ऑन कर लेंगे, ये पैन को रख देंगे, रसम के पैन को इसमें ऐड कर लेंगे बारह से पंद्रह कड़ी पत्ते, मिक्स कर देंगे। अब ढक के लो फ्लेम पे रख के ये रसम को अच्छा सा पकने तक पकाएंगे। हाई फ्लेम पे रख के बिल्कुल नहीं पकाना है। ढक के ढक के पकाने के टाइम ये बाहर निकल सकता है रसम, तो इस बात की ध्यान रख लीजिए। देखो ये रसम अच्छा सा उबलने लगा है। उबलने के बाद हम रसम को दोबारा से पाँच से छः मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे रख के बीच बीच में चलाते हुए रसम अच्छे से पकने तक पकाते रहेंगे। ये अच्छा सा पकने लगेगा तो इसकी कंसिस्टेंसी और गाढ़ी हो जाएगी। मुझे तो ज़्यादा ही गाढ़ी लग रही है क्योंकि ठंडा होने के बाद और थोड़ी गाढ़ी लगेगी, इसलिए मैं और एक कप जितना पानी ऐड कर दूंगी। ऐड करने के बाद एक बार चख के देख लीजिए आपको खट्टा करेक्ट है या नहीं, नमक करेक्ट है या नहीं। मुझे तो थोड़ा नमक कम लग रहा है, इसलिए मैं और थोड़ा नमक ऐड कर दूंगी। आप चख के आपके हिसाब से नमक को एडजस्ट कर लीजिए। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। ऑलमोस्ट ये रसम पक गया है, बस साइड में रख दूंगी। अब तड़का लगा लेंगे। इसके लिए तड़का पैन या नॉर्मल पैन ले लीजिए। इसमें ऐड कर लेंगे ऑयल, एक से डेढ़ टीस्पून जितना ऑयल। ये ऑयल गर्म होने के बाद इसमें वन बाई फोर्थ टीस्पून ज़ीरा, वन बाई फोर्थ टीस्पून राई ऐड कर देंगे। अब ऐड कर लेंगे लहसुन, चार से पाँच क्रश करके रखे हुए लहसुन को, लहसुन की कली को ऐड कर देंगे। अब ये फ्राई कर लेंगे। ये लहसुन गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे।
लहसुन नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। अब ऐड कर देंगे हींग, वन बाई फोर्थ टीस्पून जितना हींग ऐड कर लेंगे। ये हींग ऐड करने के बाद अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ये तड़का रेडी हो गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। अब इस तड़के को ये रसम में ऐड कर लेंगे और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता ऐड कर लीजिए और ये तड़का ऐड करके
फ़ौरन ढक देंगे। ढक के एक दो मिनट तक छोड़ देंगे। इससे तड़के का फ्लेवर रसम में आ जाएगा। दो मिनट के बाद हम इसे सर्व कर लेंगे। बनके तैयार हो गया है जीरा रसम। ये बहुत ही हेल्थी है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिए रेसिपी को। एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे इस जीरा रसम को।
बनके तैयार हो गया Healthy jeera rasam। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस रेसिपी को आप चावल के साथ, इडली के साथ, उपमे के साथ सर्व कर सकते हैं। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे सिंपल फूड चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.